नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल PFP में। फिलहाल हमें मार्केट आईटी सेक्टर से उम्मीद लगाकर बैठा हुआ नजर आता है। आईटी सेक्टर में भारी तेजी देखने को मिली। सबसे पहले तो टीसीएस के क्वार्टर रिजल्ट्स आए और उसके रिजल्ट्स भी बहुत ही अच्छे देखने को मिले। मार्केट का रिएक्शन भी बहुत ही पॉजिटिव देखने को मिला था। लेकिन अगर बात करें Wipro के रिजल्ट्स के बारे में तो यहाँ पर सिचुएशन और भी अच्छी हमें दिखाई दे रही है। प्रॉफिट वाई वाई बेसिस पे ट्वेंटी परसेंट से भी ज़्यादा हमें ग्रो करता हुआ नजर आता है। तो Wipro ने भी क्वार्टर थ्री में धमाका दे दिया है। तो स्टॉक में कैसी मूवमेंट देखने को मिल सकती है उसके बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। कुछ बेहतर जानना चाहते हैं, कुछ बेहतर सीखना चाहते हैं, स्विंग ट्रेडिंग के रिकमेंडेशन पाना चाहते हैं तो एज अ मेंबर हमें ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं। सबसे पहले शेयर होल्डर्स के फायदे के बारे में बात कर लेते हैं। साइड इनकम हम ऐसा कह सकते हैं, Dividend इनकम। इंटरिम Dividend दिया है वन रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का। कंपनी की face value two rupees पर इक्विटी शेयर है। कंपनी का रिकॉर्ड डेट के बारे में बात करें तो Dividend का जो रिकॉर्ड डेट है जनवरी 25 फिक्स किया है, 25 2021। अगर बात करें पेमेंट डेट के बारे में तो फरवरी टू 2021 के आसपास आपको पेमेंट मिल जाएगा। कंपैरेटिवली ये थोड़ा सा Dividend हमें कम देता है। एच सी एल टेक्नोलॉजीज, इन्फोसिस और टी सी एस से अगर आप कंपेयर करेंगे तो Wipro में हमें जनरली कम ही Dividend देखने को मिलता है। लेकिन ये तो साइड इनकम हम कहेंगे, ये तो साइड में रह जाएगा। जब आप इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स को देखेंगे तो शानदार परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला है। Wipro के कॉन्सोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट जहां पर सारे फिगर्स रुपीस इन मिलियंस में दिए गए हैं। तो सबसे पहले टोटल इनकम के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो दिसंबर 31 2020 यानी कि क्वार्टर थ्री में one lakh sixty three thousand two hundred and forty one millions की टोटल इनकम हमें देखने को मिली है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ग्रो करती हुई नजर आती है। और साथ ही साथ ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी हमें यहाँ पर थोड़ा सा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। थोड़ा सा ही ग्रोथ हमें टोटल इनकम में देखने को मिला, ऐसा नहीं है कि बहुत ही बड़ा बूम देखने को मिला, लेकिन उसके बावजूद नेट प्रॉफिट अच्छे खासे हमें यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिल रही है। उसका रीजन भी जान लेते हैं। टोटल एक्सपेंसेस आप देख सकते हैं one lakh twenty four thousand eight hundred and thirty eight millions का हमें टोटल एक्सपेंसेस इस क्वार्टर में देखने को मिला, जो कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले थोड़ा सा ऊपर गया है। लेकिन अगर पिछले साल के मुकाबले बात करें तो यहाँ पर हमें टोटल एक्सपेंसेस में यानी कि खर्चे में गिरावट देखने को मिली है। अब इनकम बढ़ गई है और एक्सपेंस गिर गए हैं, तो इसके चलते ऑफकोर्स इफेक्ट तो पड़ने ही वाला है। नेट प्रॉफिट में बढ़ोतरी तो देखने ही वाली है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स के बारे में बात करें तो thirty eight thousand five hundred and four millions का प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस या ईयर ऑन ईयर बेसिस शानदार परफॉर्मेंस हमें दिखाई दे रहा है, शानदार ग्रोथ हमें दिखाई दे रही है। टोटल टैक्स एक्सपेंसेस के बारे में बात करें तो साढ़े आठ हज़ार मिलियंस का हमें टोटल टैक्स एक्सपेंस दिखाई दे रहा है, जो कि of course quarter on quarter basis और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ता हुआ नजर आता है। अगर इनकम बढ़ेगी तो ऑफकोर्स टैक्स भी बढ़ने वाला है। अब बात करें मेन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है शेयर होल्डर्स के लिए, भाई प्रॉफिट कितना किया है, profit for the period net profit twenty nine thousand nine hundred 378 मिलियंस का है, जो कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस है। और साथ ही साथ पिछले साल के मुकाबले यानी कि ईयर ऑन ईयर बेसिस में भी 21% के आसपास का ग्रोथ हमें यहाँ पर Wipro में दिखाई दिया है। अगर आप share market में पुराने हैं या फिर Wipro को जानते हैं, Wipro को अगर आप ट्रैक करते हैं तो आपको पता चलेगा कि शानदार परफॉर्मेंस फिलहाल हमें देखने को मिल रहा है। जनरली Wipro में हमें ग्रेजुअली थोड़ी थोड़ी ग्रोथ देखने को मिलती है, इतना जंप जनरली हमें देखने को नहीं मिलता, लेकिन फिलहाल अच्छी जंप हमें देखने को मिली है। अगर बात करें 9 मंथ्स एंडेड दिसंबर 31 2020, जैसे कि आपको बताया क्वार्टर वन, क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्री, तो ये पहले के भी 2020 फाइनेंशियल ईयर के भी quarter one, quarter two, quarter three से हम कंपेयर कर लेते हैं तो four lakh seventy five thousand four hundred and sixty nine millions की टोटल इनकम थी, जो कि हमें ऑलमोस्ट फ्लैट ही दिखाई दे रही है, वहाँ पर ज़्यादा बढ़ोतरी हमें देखने को नहीं मिल रही है। अगर बात करें प्रॉफिट फॉर द पीरियड के बारे में तो प्रॉफिट फॉर द पीरियड में 9 मंथ्स में भी हमें यहाँ पर सिचुएशन सुधर चुकी है, 74,000 से बढ़कर सेवेंटी ऑलमोस्ट 79,000 के आसपास की नेट प्रॉफिट हमें देखने को मिली है। तो सिचुएशन Wipro में काफी ज़्यादा सुधरती हुई हमें नजर आती है। स्टॉक के बारे में चर्चा कर लेते हैं। Wipro एक लार्ज कैप कंपनी है, ऑफकोर्स nifty 50 का हिस्सा भी है। 2,60,000 करोड़ की मार्केट कैप है। 459 रुपीस का लास्ट ट्रेडेड प्राइस है, जो कि हमें आज ऑलमोस्ट फ्लैट दिखाई दिया है। रिटर्न्स के इसके प्रोफाइल के बारे में बात करें तो वन मंथ में 29% के शानदार पॉजिटिव रिटर्न्स बना कर दिए हैं। वन ईयर के बारे में बात करें तो 79% के पॉजिटिव रिटर्न्स दिखाई देते हैं। 5 ईयर्स लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें तो 123% के पॉजिटिव रिटर्न स्टॉक ने बना कर दिए हैं। कंपनी के की मैट्रिक्स के बारे में बात करें, स्टॉक के वैल्यूएशन के बारे में बात करें तो पीई रेशियो 27.65 है, जबकि सेक्टर का पी रेशियो 32.77 है, तो सेक्टर के मुकाबले सस्ता है। सेक्टर का प्राइस टू बुक 8.3 है, जबकि Wipro का प्राइस टू बुक हमें 4.71 दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर भी हमें सस्ता दिखाई देता है। Dividend यील्ड के बारे में बात करें तो 0.21% का Dividend है, जबकि सेक्टर का Dividend 1% हमें दिखाई देता है। जनरली आईटी कंपनीज में Dividend हमें ज़्यादा दिखाई देता है। किसी भी कंपनी से अगर आप कंपेयर कर लेंगे, nifty 50 में अगर आप तीन दिग्गज के बारे में बात करें, TCS, Infosys, HCL Tech, तो उनमें भी हमें Dividend ज़्यादा दिखाई देगा in comparison to Wipro. Wipro में हमें Dividend काफ़ी कम दिखाई देता है, लेकिन Wipro भी काफ़ी अच्छा स्टॉक है और जनरली बोनस और स्प्लिट देने में ये बहुत ही आगे हमें दिखाई देता है। अगर इसके फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे फाइनेंशियल ट्रेंड हमें लगातार बढ़ता हुआ नजर आता है। 58,000 करोड़ की इसकी रेवेन्यू थी, जो कि बढ़कर 2020 में 63.86 थाउजेंड करोड़ की हो चुकी है और प्रॉफिट भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं। 8.49 थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट था 2017 में, जो कि बढ़कर 2020 में 9.72 थाउजेंड करोड़ का हो चुका है। शानदार ग्रोथ हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। इतनी जायंट कंपनी होने के बावजूद कंसिस्टेंट ग्रोथ दिखाना बहुत ही मुश्किल बात होती है, जो कि Wipro हमें करते हुए नजर आती है।
आज के डिलीवरी परसेंटेज के बारे में बात करें तो 13 जनवरी 2021 को 29.71% की डिलीवरी हमें देखने को मिल रही है, जो कि ओवरऑल काफ़ी अच्छी डिलीवरी हमें दिखाई देती है। तो अब चलते हैं चार्ट्स पर, वहां पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं शानदार रैली दिखाई है 170 180 के आसपास मार्केट क्रैश में सपोर्ट लेने के बाद भारी तेजी आई है। 460 के आसपास स्टॉक हमें ट्रेड करता हुआ नजर आता है। इसमें हमें बाय बैक भी देखने को मिला था, 400 रुपीज़ का बाय बैक का प्राइस था, लेकिन उससे भी 15% ऊपर हमें ये ट्रेड करता हुआ नजर आता है। करंटली सारे मूविंग एवरेज के ऊपर स्टॉक ट्रेड कर रहा है। इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 92.78, जो कि क्लियरली दर्शा रहा है कि स्टॉक हमें हाईली ओवरबॉट कैटेगरी में जाता हुआ नजर आया है। आरएसआई के नंबर के बारे में बात करें तो आरएसआई का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 88.25, यहाँ पर भी क्लियरली हाईली ओवरबॉट कैटेगरी हमें दिखाई दे रही है। एमएसीडी के क्रॉसओवर्स के बारे में बात करें तो इतनी तेजी आई है तो ऑफकोर्स कोई बियरिश क्रॉसओवर तो नहीं हुआ होगा, यहाँ पर भी बुलिश क्रॉसओवर का निर्माण हो चुका है। अगर बात करें बॉलिंजर बैंड के बारे में तो बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड पर ही क्लोजिंग देखने को मिली है। मीडियन 395 का लेवल है, लोअर बैंड है 332 के आसपास का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात करें तो पिवट लेवल कैलकुलेट होकर आता है 374 का लेवल, और पिवट में तीन रेजिस्टेंस और तीन सपोर्ट होते हैं और फिलहाल स्टॉक अपने तीसरे पिवट रेजिस्टेंस पे ट्रेड कर रहा है। पिवट सपोर्ट के बारे में बात करें तो 358 का पहला पिवट सपोर्ट बनकर आता है। इसके ऑल टाइम चार्ट पर चलते हैं, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, जिससे हमें पता चलेगा स्टॉक ने कैसी मूवमेंट बना कर दी है। तो शानदार स्टॉक रहा है, मल्टी बैगर रिटर्न इस स्टॉक ने हमें बना कर दिए हैं। इसकी लिस्टिंग में, इसके आईपीओ में अगर आपने निवेश किया होता तो आज हमें जोरदार वेल्थ हमें क्रिएट होती हुई नजर आई है, जिसका एग्जाम्पल भी मैंने दिया है Fundamental Analysis के सीरीज में, आपको वो वीडियो भी मिल जाएगा कि कैसे स्प्लिट और बोनस के माध्यम से इमेंस वेल्थ क्रिएट होती हुई नजर आ सकती है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो जनरली आप स्टॉक में देख पाएंगे हमें करेक्शंस देखने को मिल जाते हैं और स्टॉक अपने 50 मंथ्स के ईएमए के आसपास सपोर्ट लेता हुआ नजर आता है। अब ये लेवल तो बहुत ही नीचे रह गया है, 254 का लेवल है और इसका जो 20 डेज का मूविंग एवरेज है, 20 मंथ्स का, माफ कीजिए 20 मंथ्स का जो मूविंग एवरेज है वो भी 293 के आसपास का है। इसका जो पुराना ऑल टाइम आया था 300, उसी के आसपास हमें इसका फिलहाल का 20 मंथ्स का ईएमए ट्रेड करता हुआ नजर आता है। तो फिलहाल अच्छी रैली हमें IT sector में देखने को मिली है, इसके रिजल्ट भी काफी हमें अच्छे देखने को मिले हैं। तो ऐसी सिचुएशन में इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए, तो अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए निवेश किया है स्टॉक में, आप अभी प्रॉफिट में होंगे क्योंकि stock of course all time high पर ट्रेड कर रहा है। तो रिजल्ट्स काफी अच्छे दिखाई दे रहे हैं, कंपनी का परफॉर्मेंस काफी अच्छा देखने को मिला है और हिस्टोरिकली Wipro जैसा परफॉर्म करता है जनरली आपने देखा होगा तो पिछले एक दो सालों से थोड़ा सा हमें स्ट्रगल तो नहीं कहेंगे लेकिन ज़्यादा ग्रोथ नहीं दिखा पा रहा था, लेकिन फिलहाल अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिली है। नाइन मंथ्स के पीरियड को भी हमने कंपेयर किया, वहां पर भी हमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिली थी। तो मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म के निवेशक को कंटिन्यू होल्डिंग करना चाहिए।
अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो स्टॉक ऑलरेडी ओवरबॉट सिचुएशन में है, प्रॉफिट बुकिंग करना चाहें तो कर सकते हैं। रिजल्ट्स अच्छे हैं तो तेजी कंटिन्यू होने की भी उम्मीद हम लगा सकते हैं। अब बात करें यहाँ पर फ्रेश बाय के बारे में, तो अगर आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो हम देख सकते हैं कि जनरली स्टॉक 20 डेज के ईएमए पर हमें काफ़ी समय से चलता हुआ नजर आ रहा है। काफ़ी महीनों से स्टॉक इसी लेवल पर चल रहा है। 20 डेज के मूविंग एवरेज के आसपास आता है, बाइंग एमर्ज होती है और वापस स्टॉक हमें ऊपर जाता हुआ नजर आता है। तो फिलहाल जो 20 डेज का ईएमए है वो 404 कैलकुलेट होकर आता है, जो कि इसका बायबैक का प्राइस भी था। अगर आप निवेश करना चाहें तो 400 के सपोर्ट पर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। हालांकि पर्सनली मेरा मानना है कि अब ज़्यादा लमसम अमाउंट किसी भी आईटी स्टॉक में नहीं लगाना चाहिए। जो हमने साथ में नीचे के प्राइसेस पे लगाया है उसे होल्ड करना चाहिए, उसमें कोई भी डाउट नहीं है, उसे कंटिन्यू होल्डिंग करना चाहिए। लेकिन पूरा पूरा एकदम कैपिटल एक ही स्टॉक में डालना या आईटी सेक्टर पर बहुत ही ज़्यादा पैसा लगाना इस करंट वैल्यूएशन पे थोड़ा सा रिस्क दिखाई दे रहा है। आप इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखने के बाद इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन आईटी सेक्टर को ध्यान में जरूर रखना चाहिए, बाय ऑन डिप्स करना चाहिए और एक्यूमुलेट करना चाहिए ऐसे स्टॉक को जो आपको लॉन्ग टर्म में शानदार रिटर्न्स बनाकर दे सके। और साथ ही साथ अगर आप अपना Portfolio हमसे रिव्यू करवाना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.